हम विबिन्द पीमारियों में प्राकृतिक जीवन और सरल आसनों तथा प्राणायाम के विबिन्द पद्धतियों द्वारा किस प्रकार लाब उठा सकते हैं? आईए देखते हैं कारिक्रम, योग और स्वाक्स बेख संधि संचालन आसन के लिए शान्त, साफ और हवादार स्थान में आसन लगाईए, बेहतर हो एक कंबल या कालीन बिछा कर बैठें संधि संचालन के अभ्यास में सबसे पहला आसन है पादंगुली नमन इसके लिए दोनों पैरों को सामने की और फैला कर बैठें, हाथ को पीछे सहरा देने के लिए रखें पैर की अंगुलियों को मोड़ना और खोलना शुरू करें, श्वास छोड़ते हुए अंगुलियों को सामने की तरफ मोड़ें, श्वास लेते हुए अपनी तरफ केवल अंगूलिया मुडेंगी पंजा स्थिर रहे पांच बार अभ्यास करने के बाद थोड़ी देर का विश्राम करें और अभ्यास के प्रभाव को जानने का प्रयास करें अगला अभ्यास है गुल्फ नमन इसमें दोनों पंजों को आगे पीछी करना होता है अंगूलिया स्थिर रहें केवल तकनों में गती करनी है श्वास लेते हुए पंजा आगे मोडे और श्वास छोड़ते हुए पंजे को पीछे मोडे कहां की नस्य खिच रही है कहां पर हलकी बीडा उत्पन्न की जा रही है पूरी चेतना और सजक्ता तकने के आसपास रखें पाँच बार इस अभ्यास को करने के पश्शाथ थोड़ी देर विश्राम करें अगली प्रक्रिया है गुल्फ घुर्णन की एक पैर को मोड कर दूसरे पैर की जांग के उपर रखिए एक हाथ से पैर के पंजे को पकड़िए और दूसरे हाथ तकने पर हाथ की सहायता से पंजे को गोल-गोल हुमाईए एक श्वास में एक चक्र पाँच बार क्लॉक्वाइस पाँच बार एंटिक्लॉक्वाइस अब दूसरे पैर से इसी तरह इस अभ्यास को करें पाँच बार एंटिक्लॉक्वा-दी और अगला भ्यास है जानु नमन जांग के नीचे अपनी हतेलियों को फसाईए और घुटने को मोड़ना और खोलना शुरू कीजिए श्वास लेते हुए खोलेंगे और श्वास छोड़ते हुए मोड़ेंगे एड़ी जमीन को छुएगी नहीं उपर ही उपर लाना और ले जाना है खोलते वक्त घुटना सीधा रखने का प्रयास करेंगे पूरी सजगता पूरी चेतना घुटने के आसपास पांच बार दाहिने पैर से फिर पांच बार बाएं पैर से श्वास लेते हुए पैर खोलना है और श्वास छोड़ते हुए मोड़ना है अभ्यास के पश्चा थोड़ी देर विश्राम और अभ्यास के प्रभाव को जानने का प्रयास अब जानुचक्र जांख के नीचे हाथों को कोहनी तक फसाईए अब घुटने को गोल गोल घुमाना है जितना बड़ा चक्र बन सकता है बनाने का प्रयास कीजिए श्वास लेते हुए पैर को उपर ले जाना है और श्वास छोड़ते हुए नीचे लाना है एक श्वास में एक चक्र तीन चार बार क्लॉक्वाइस और उतने ही बार एंटिक्लॉक्वाइस अभ्यास के प्रभाव को अब्जर्व कीजिए अब दूसरे पैर से इसी तरह इस अभ्यास को करें एक बार क्लॉक्वाइस अगला अभ्यास है जानू फलक आकर्शन खुटने की मानस्पेशी को सिकोड़िये और छोड़िये श्वास लेते हुए मानस्पेशियों को अपनी तरफ खीचिये थोड़ी देर रोकिये श्वास छोड़ते हुए मानस्पेशियों को धीला कीजिये पांच-पांच बार अपने श्वास और समय के मताबिक फिर थोड़ी देर का विश्राम अर्ध तितली आसन एक पैर को मोड़ कर दूसरे पैर के जांख के उपर रखिए एक हाथ टकने पर और एक हाथ घुटने पर हाथ की सहायता से घुटने को उपर और नीचे लाना है श्वास लेते हुए जमीन की तरफ और श्वास छोड़ते हुए अपनी तरफ बहुत धीरे धीरे पांच-पांच बार दोनों पैर से बारी-बारी से करना है पूर्ण तितली आसमा दोनों पैर के पंजों को आपस में मिलाईए दोनों हाथों को पैर के पंजे में लौक कीजिए घुटने को उपर नीचे करेंगे सामाननी श्वास प्रश्वास के साथ रीड की हड़ी सीधी सीना खुला हुआ तेजी से उपर नीचे पैरों को कीजिए फिर थोड़ी देर का विश्राम